नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है धवल परमार और मैं एक हेल्थ केयर प्रोफेशनल हूँ। आज हम लोग डिस्कस करेंगे Health Insurance के बारे में। लोगों में Health Insurance को लेके काफ़ी सारे मिसकंसेप्शंस हैं और Myths हैं। आज हम इन सब चीज़ों को वन बाय वन सब चीज़ों को क्लियर करेंगे और आपकी जानकारी को बढ़ाएंगे। मिसकंसेप्शन नंबर वन, मैं हेल्दी हूँ, मुझे Mediclaim की ज़रूरत नहीं है। अरे भैया, जब प्रॉब्लम आता है तो बता के थोड़ी आता है। आप हेल्दी है, अगर खुदा ना खास्ता कोई एक्सीडेंट हो गया, खुदा ना खास्ता आपको मलेरिया जैसा सिंपल बुखार भी आ गया और आप हॉस्पिटल में जाएंगे तो चालीस पचास हज़ार रुपये तो एडमिट होंगे तो ऐसे ही हो जाएंगे। तो फिर क्यों इतना रिस्क लेना? उससे काफ़ी कम पैसे में आप अपने पूरे फैमिली को कवर करो। मिथ नंबर टू, मेरा एम्प्लॉयर का Mediclaim है, वो मेरे लिए सफिशिएंट है। आज सब लोग कहीं ना कहीं कॉर्पोरेट में जॉब करते हैं और कॉर्पोरेट उनको इंश्योरेंस प्रोवाइड करता है, लेकिन क्या वो इंश्योरेंस में आपका फैमिली मेम्बर्स कवर है, आपके डिपेंडेंट्स कवर है? क्या वो कवर अगर आपके फैमिली में दो लोग बीमार हो एक साल में तो क्या वो इनफ है? आप अपने आप को ये प्रश्न पूछिए और फिर आप आगे बढ़िए। मिथ नंबर थ्री, मैं स्मोक करता हूँ इसलिए मुझे इंश्योरेंस नहीं मिल सकता। ऐसा बिल्कुल ही नहीं है। मार्केट में ऐसी इंश्योरेंस पॉलिसीज़ अवेलेबल है, अगर आप स्मोक करते हैं तो भी वो आपको इंश्योरेंस देंगे, बस उसके लिए थोड़ा प्रीमियम ज़्यादा होगा और स्ट्रिंजेंट मेडिकल चेकअप करना पड़ेगा। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपको इंश्योरेंस नहीं मिलेगा। मिथ नंबर चार, मैं अगर हॉस्पिटल में एडमिट होऊंगा 24 आवर्स के लिए तो ही मुझे Mediclaim मिलेगा। दोस्तों, ऐसा नहीं है। Health Insurance ने काफ़ी ऐसे पैकेजेस बनाए हैं बीमारियों के लिए जो 24 आवर्स से लेस हॉस्पिटलाइजेशन में भी आपको इंश्योरेंस मिलता है। तो ऐसा बिल्कुल मानने की ज़रूरत नहीं कि मैं अगर 24 आवर्स रहूँगा तो ही मुझको इंश्योरेंस मिलेगा। मिथ नंबर पाँच, हम लोग ऐसा मानते हैं कि जिस पॉलिसी में सबसे ज़्यादा नेटवर्क हॉस्पिटल हो और सबसे ज़्यादा प्रोसीजर का लिस्ट हो वही सबसे अच्छी है। दोस्तों, ऐसा नहीं होता है। नेटवर्क हॉस्पिटल का लिस्ट हर साल चेंज होते रहता है। और दूसरी बात रही प्रोसीजर की लिस्ट, प्रोसीजर की लिस्ट जितनी जनरलाइज हो उतनी अच्छी है। अगर वो स्पेशलाइज्ड में जाएंगे तो आपका क्लेम रिजेक्ट होने का या प्रोसीजर कवर नहीं होने के क्राइटेरिया बहुत ज़्यादा बढ़ सकते हैं।
मिथ नंबर सिक्स, हम लोग ऐसा मानते हैं कि जब Health Insurance पॉलिसी लेते हैं तो प्री एग्जिस्टिंग डिजीज़ जो हमें होते हैं, पहले से जो बीमारी होती है, वो इंश्योरेंस पॉलिसी कभी कवर नहीं करती है। लेकिन दोस्तों, ऐसा नहीं होता है। उसके लिए स्पेसिफाइड लॉक इन पीरियड होता है। जनरली एवरेज चार साल का लॉक इन पीरियड होता है। उसके बाद आपकी सारी प्री एग्जिस्टिंग डिजीज़ होती है, वो इंश्योरेंस कंपनीज कवर करती है। मिथ नंबर सेवन, हम लोग ऐसा मानते हैं कि हमने आज मेडिक्लेम लिया और आज से ही चालू हो गया हमारा पॉलिसी, लेकिन ऐसा नहीं होता है। इंश्योरेंस कंपनी तीस दिन लेती है आपका कवर एक्टिवेट करने में। In case of accident yes, वो आपका इमीडिएट स्टार्ट होता है। मिथ नंबर एट, प्रेगनेंसी को लेकर कोई भी एलिमेंट्स हैं वो इंश्योरेंस पॉलिसी कवर नहीं करती है। ऐसा नहीं है। काफ़ी इंश्योरेंस कंपनीज तीन साल के बाद आपको मैटरनिटी बेनिफिट्स देती है और काफ़ी पॉलिसीज़ ऐसी भी है जो फर्स्ट प्रेगनेंसी होती है उसको कवर करती है। मिथ नंबर नाइन, लोग ऐसा समझते हैं ऑनलाइन मेडिक्लेम का पॉलिसी खरीदना नहीं चाहिए, ऑनलाइन मेडिक्लेम का पॉलिसी सेफ नहीं होता है। दोस्तों, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। आप अपना पॉलिसी डॉक्यूमेंट एकदम शांतिपूर्वक पढ़िए और ऑनलाइन भी मेडिक्लेम ले सकते हैं। आपको ऑनलाइन मेडिक्लेम काफ़ी सस्ते मिलेंगे क्योंकि उसमें बीच में से जितने भी मीडियम्स हैं वो सब निकल जाते हैं, तो आप डायरेक्टली इंश्योरेंस कंपनीज के पास से पॉलिसी लेते हैं। Myth number ten, and this is very important. एक बार हमारा इंश्योरेंस का साल चला गया तो वो पॉलिसी का क्या ज़रूरत है, पुराना पॉलिसी का, let us destroy, उसको हम डिस्पोज कर देते हैं। फ्रेंड्स, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। आपको मिनिमम तीन साल का पॉलिसी अपने पास रखना होगा। कभी भी ज़रूरत पड़ेगी तो इंश्योरेंस कंपनी आपके पास पिछले तीन साल का इंश्योरेंस पॉलिसी का कॉपी मांग सकते हैं।